नमस्कार प्रिय दर्शकों, आप सभी लोगों का मैं ज्योतिषाचार्य मोक्षित अपने इस विशेष कार्यक्रम में हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज जो मैं आप सभी के सामने विषय लेकर के आया हूं कि Vaastu Shastra के अनुसार हम ऐसे कौन से दो पौधे अपने घर में लगाएं जिसको लगाने से आपके घर में सुख शांति समृद्धि की प्राप्ति हो। और आज मैं आपको ऐसे दो पौधों के बारे में बताने जा रहा हूं जिसको लगाने से आपके परिवार में सुख शांति समृद्धि की प्राप्ति होगी। क्योंकि बहुत बार ऐसा देखा गया है कि हम सभी लोग अपने घर में नाना प्रकार के पौधों को लगाते हैं, तो ऐसे में वह ऐसे कौन से दो पौधे हैं जिसको लगाने से आपके घर में या आपके परिवार में बहुत ही ज़्यादा लाभ की प्राप्ति होगी। अगर आपके पास बहुत धन कमाते हैं आप, उसके बावजूद भी अगर आपका धन टिकता नहीं है, धन आने से पहले जाने का टारगेट आपका बना रहता है, या फिर आपके घर में बहुत ही ज़्यादा नकारात्मक ऊर्जा है, या आपके परिवार में गृह क्लेश बना रहता है, आपके परिवार में अशांति रहती है, या फिर आपके सभी परिवार के सदस्यों में से कोई ना कोई व्यक्ति बीमार होता रहता है, तो ऐसे में आज मैं आपको दो पौधों के बारे में बताऊंगा। अगर आप उसे अपने घर में लगाते हैं तो आपके घर में सुख शांति समृद्धि की प्राप्ति होगी। पेड़ पौधों का हमारे ज़िंदगी में एक बहुत ही बड़ा महत्व है और पेड़ पौधों की वजह से हम सांस लेते हैं। यही नहीं, पेड़ हमें छाया देने के साथ साथ में वातावरण को भी शुद्ध करता है। और आज हम आपको उन दो चमत्कारी पौधों के बारे में बताने जा रहे हैं जो बेहद ही शुभ है और घर में सुख शांति समृद्धि को लाता है। तो आइए बात करते हैं कि आपको ऐसा कौन सा दो पौधा आपको अपने घर में अवश्य में लगाना चाहिए। तो उसमें जो सबसे पहला पौधा है वह है अशोक का पौधा। अशोक का अशोक का पौधा आपको अवश्यमेव अपने घर में लगाना चाहिए। इसको लगाने से आपको बहुत ही प्रकार के शुभ फल की प्राप्ति होगी, आपके घर से नकारात्मक ऊर्जाएं दूर होगी और आपके परिवार में सुख शांति समृद्धि की प्राप्ति होगी। और जो आपका धन आने से पहले जाने का टारगेट बना रहता है उसमें भी आपको लाभ की प्राप्ति होगी और माँ लक्ष्मी की अनंत कृपा की प्राप्ति होगी। और दूसरा, इस पौधे के बारे में कहा जाता है कि ये घर के परिवार में सुख समृद्धि को लाते हैं और इस पेड़ को लगाने से हमारी सभी प्रकार की समस्याएं दूर हो जाती है। और आपने बहुत बार देखा होगा कि जो बड़े-बड़े उद्योगपति होते हैं या फिर कोई मंत्री होते हैं बड़े, आपने उनके घर पे अवश्यमेव देखा होगा कि कोई पौधा हो ना हो लेकिन अशोक का पौधा अवश्यमेव होता है।
और दूसरा, आपने देखा होगा कि जब श्री हनुमान जी लंका गए थे तो हनुमान जी अशोक के वृक्ष पे ही जाकर के बैठे थे और अशोक वृक्ष के नीचे ही माता सीता बैठी हुई थी। इसीलिए अशोक का पौधा बहुत ही शुभ माना जाता है और इसे हमारे देश के सबसे बड़े उद्योगपति खुद मुकेश अंबानी जी ने भी अपने घर पे लगा रखा है। और दूसरा, अशोक का पौधा नकारात्मक ऊर्जा को ख़त्म करने में हमारी बहुत ही ज़्यादा मदद करता है और साथ ही घर के सारे दुख को भी दूर करता है। और अगर आप इस पौधे को लाल कपड़े में बांध करके अपने बिजनेस के स्थान पे रखते हैं, जहाँ पे आपका बिजनेस हो और आपका बिजनेस बहुत ही अच्छे ढंग से नहीं चल रहा हो या उसमें बहुत प्रकार की दिक्कतें आ रही हैं या बाधाएं आ रही हों, आप जिसको धन कर्ज पे देते हैं वह धन आपका वहाँ से वापस ना आ रहा हो, धन आपका रुक जा रहा हो, तो ऐसे में आपको अशोक के पौधे को लाल कपड़े में बांध करके आप आपका जहाँ पर भी बिजनेस है वहाँ पे आपको अवश्यमेव रखना चाहिए। और अगर आप ऐसा करते हैं और आप ऐसा करके देखें कि आपके बिजनेस में कितनी जल्दी ग्रोथ होता है और आपका बिजनेस बहुत ही तेज़ी से आगे बढ़ने लगेगा और माँ लक्ष्मी की अनंत कृपा की प्राप्ति होगी। और आइए अब बात करते हैं कि वह दूसरा पौधा कौन सा है। तो वह जो दूसरा पौधा है वह आंवले का है। अगर आप आंवले का पौधा अपने घर में लगाते हैं तो इससे आपके पूरे परिवार के सदस्यों के ऊपर साक्षात माँ लक्ष्मी की अनंत कृपा की प्राप्ति होगी। और दूसरा, आंवले का पौधा जैसे जैसे आंवले का पौधा बढ़ता जाता है वैसे वैसे व्यक्ति के घरों में बहुत ही तेज़ी से पैसे की बौछार होने लगती है। और इस पौधे को माँ साक्षात लक्ष्मी का स्वरूप माना गया है, क्योंकि आपने कहानी भी सुनी होगी, साक्षात शंकराचार्य जी ने कनक धारा स्तोत्र की पाठ करके आंवले, सोने के आंवले की वर्षा करवाई थी। इसीलिए आंवले को साक्षात माँ लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। इसीलिए अपने घर में या अपने ऑफिस में आंवले का पौधा लगाना बहुत ही शुभ माना जाता है हम सभी के लिए। तो आप सभी लोग अपने घर में यह दो पौधे अवश्यमेव लगाएं और आप सभी लोगों के जीवन में सुख शांति समृद्धि की प्राप्ति होगी। नमस्कार।